हेलो एविर्वान वेल्कम बैक टू मैं चैनल आज हम बनाएंगे जुकनी की सब्सी जो की स्वाद और सेहत दोनों से भरपूर रहती है इसमें वाइटेमिन बी सी एंटियोक्सिजिन से भरपूर है पोटेशियम रहता है फाइबर है जो की सीहत के लिए काफी अच्छी है और इस तरह से मैंने हाँ पे 300 ग्राम जुकनी ली है जो की तुरही की तरफ देखने में रहती है और इसको हम पहले अच्छे से दो लेंगे अगर इसकी जो सकत है तो इसको आप पीलर की हल्प से छिलका अलग कर सकते हो लेकिन अगर सौफ्ट है तो आप इसको मतलब यूज कर स बहुत ही स्वादेश लगता है थोड़ा थोड़ा कदू और तुरही की तरह इसका तेस्ट आता है और यहां पे जो मैं यह सबजी बनाओंगी यह बीना प्याज लहसुन के बनाओंगी तो अगर आप वरत्ने हो तो भी आप इसे बना सकते और प्याज लहसुन नहीं खाते तो आप इसे ट्राइ कर सकते हो स्वाद में बहुत पेस्ट्री लगती है सच में तो यह देखिए मैंने हाँ पे जुखनी को कट कर लिया है इस तरह से और दूसरी तरह कडाई को मैं गरम कर लोंगी और कडाई में डालउगी एक बड़ा चमत सर्सो का तेल और तेल को पहले हम अच्छे से पका लेंगे यानि हमें इसको जो है स्मोकिंग पॉइंट तक जो है अच्छे से गरम कर लेना है तो आप देख सकते हो कि तेल यहां पर पक चुका है फ्लेम को बिल्कुल हम लो कर देंगे और इसमें डालेंगे एक छोटा चमच जीरा और दो लाल मिट साबुत तोड़के डालेंगे और इसके बाद इसमें जाएगा एक छोटा चमच का लॉंजी यानि निजला सीट्स और इसे कुछ सेकिंज के लिए हम भून लेंगे यानि फ्राइ कर लेंगे ताकि इसमें बाद में सबजी में कच्ची स्मेल ना रहे इसके बाद इसमें हम डालेंगे एक छोटा चमच, धनिया पौडर, आदा छोटा चमच, हल्दी का पौडर और इसे भी भून लेंगे ताकि ये भी कच्चा न रहे और फ्लेम को याद रखे बिल्कुल स्लो रखेंगे यानि लो फ्लेम पे ही रखेंगे ताकि ये जो मसाले ये जलने नहीं चाहिए और इसके बाद इसमें जाएगा एक इंच अद्रक का टुकड़ा कद्दुकस की आव इसे भी कुछ सकन्स के लिए फ्रै कर लेंगे अगर और अप ल offenses खाते हो तो यहां पे आप जो है जसुन एक कर सकते हो और इसके बाद इसमें जाएगा जुकनी औरि लेंगे ताकि जो भी मसाले है जुकनी में अच्छे से लिपट जाएं और इसके बाद मैं इसमें आड़ करूँगी एक छोटा चमच नमग स्वादनुसार मतलब और जाएगा आदा छोटा चमच लाल मिर्च का पाउडर और इसे भी हम अच्छे से मिक्स करने के बाद इसमें हम थोड़ा सा पानी डालेंगे दो टेबल स्पून के करीब ताकि जो यह मसाले इसमें जले नहीं क्योंकि अपने सूखे मसाले आट किये तो जलने का डर रहता है तो इसलिए थोड़ा सा पानी एट कर देंगे वैसे तो जुकनी में अपने आप में बहुत पानी होता है तो लेकिन फिर भी हम थोड़ा सा एट करेंगे इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसके बाद इसे हम चार से पांच मिनट के लिए बिल्कुल लो फ्लेम पे इसे पकने देंगे और चार से पांच मिनट के बाद चेक करेंगे यह देखिए इसको अच्छे से हिला लेंगे अभी जो है सब्जी तैयार नहीं हुई है अभी भी कसर है यानि कच्छी या भी थोड़ा तो अभी दुबारा हम इसे तीन से चार मिनट के लिए दुबारा ढखके जो है पकाएंगे तीन से चार मिनट हो चुके है तो अभी हम चेक करते हैं तो यह देखिए दुबारा हम अच्छे से इसे इस तरह से हिला लेंगे और चेक करेंगे कि सब्जी पकी है या नहीं तो यह देखिए यहां पे हमारी सब्जी बिल्कुल तैयार पके तैयार हो चुकी है अब एक चीज इसमें और जाएगी इसमें एक छोटा चम्मा जो हम डालेंगे अमचूर का पाउडर अगर आपके पास अमचूर का पाउडर नहीं है तो आप इसमें नीबू का रज डाल सकते हो लेकिन याद रखे सब्जी जब गैस जो है फ्लेम आफ आफ कर दो उसके बाद तो यह देखिए यहां पे जो है तीस से चाले सेकंड हो चुके फ्लेम मैंने आफ कर दी है हमारी सब्जी जो है बिल्कुल तैयार है तो अभी में इसमें जो है हरा धनिया एड करूंगी और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे आप इसे रोटी के साथ या फिर चावल के साथ पर आंठे के साथ सर्व करें बहुती टेस्टी लगती है और सेहत में भी काफी अच्छी है यह देखे हमारी सब्जी बिल्कुल तेहार है और अगर आपको मेरी रेसेपी अच्छी लगी हूँ तो लाइक कीजेगा वीडियो को और जादा से जादा शेयर कीजेगा और चान अच्छी वीडियो के साथ तिल देन बाई